Chapter number nine के आठवें podcast में हैं हम लोग। इस आठवें podcast में हमें India के सोशियो religious reform movement देखने हैं, लेकिन वो देखने हैं डेडिकेटेड इस्लाम के। इस्लाम के भी सोशियो religious reform movement हुए हैं। वो मेनली जो हैं वो प्यूरिफाइंग हैं, रिवाइवलिस्ट हैं, क्योंकि इस्लाम में लोगों में जो बिहेवियर है अगर ख़राब हो गया, लोगों का बिहेवियर जो है टाइम के साथ चेंज हो गया प्योर इस्लाम से, तो उसको सुधारने की ज़रूरत है। इस चीज़ों पे ही आपके सोशियो religious reform movement जो हैं इस्लाम के, वो India में बेस्ड हैं। तो इंडियन इस्लाम में जो reform movement हुए तो सबसे पहले जो नाम आता है वो है Wahabi या Walliullah Movement. ये जो Wahabi और Walliullah Movement है, इसकी ओरिजिन अरेबियन पेनिनसुला से है। इसमें नाम आता है अब्दुल वहाब का, जो कि अरेबिया से थे, और उनकी प्रीचिंग्स। और India में जो नाम आता है शाह Walliullah, उनकी प्रीचिंग। शाह Walliullah का जन्म जो है 1702 में हुआ था, 1702 में। उनकी मृत्यु जो हुई थी वो 1763 में हुई थी। तो इन दोनों जो स्कॉलर हैं जो इस्लाम के, उनके थ्रू जो स्कूल मिला है हमें, उनके थ्रू जो एक movement हुई India में, उसको बोलते हैं, उनके थ्रू तो क्या ही बोलेंगे, उनके लर्निंग से बोलें, उनकी टीचिंग के कारण जो movement हुई उसको Wahabi या Walliullah Movement बोलेंगे। क्यों? क्योंकि जो अरब में जिन विद्वान से इसमें शिक्षा ली जा रही है, जो इंस्पायरेशन ली जा रही है, उनका नाम अब्दुल वहाब था। आज मैं स्क्रीन पे आपको देखने के लिए बोलूँगा, क्योंकि मैं आपको विकीपीडिया से ये सारे स्कॉलर के बारे में बताने वाला हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं नहीं बोल पाऊँगा, तो वो बस आपको इमेज में देख लेना है, मैं उसका कोई इंटरप्रिटेशन करने नहीं जाऊँगा। तो मैंने आपको बोला कि Wahabi और Walliullah जो movement है उसमें एक अरबियन एरिया के विद्वान का भी वहाँ पे इंस्पायरेशन है, उनका नाम था अब्दुल वहाब। तो अब्दुल वहाब का देखिए कि पूरा नाम जो है मोहम्मद इब्न अब्द अल वहाब, जिसको हम लोग जो है शॉर्ट में अब्दुल वहाब बोल देते हैं। इनका जन्म हुआ था 1703 में, मृत्यु हुई थी 1792 में। एक ये religious लीडर थे इस्लाम के, इस्लामिक स्कॉलर थे, थियोलॉजियन थे, धर्म को समझते थे, और ये बिलोंग करते थे नजद नाम की एक जगह है अरेबिया में, वहाँ से। और इनका जो इस्लामिक डॉक्ट्राइन है या जो movement है उसी को हम लोग वहाबिज़्म बोलते हैं। ये काफ़ी एजुकेटेड फैमिली से थे, कुछ भी खुद भी जो थे काफ़ी एजुकेटेड थे, ज्यूरिस्ट की फैमिली से बिलोंग करते थे। इनकी जो शुरुआती शिक्षा हुई थी इस्लाम के ऑर्थोडॉक्स ज्यूरिस्प्रूडेंस में हुई थी। इस्लाम के ब्रांचेज जो हैं उसके हिसाब से एक तो ज्यूरिस्प्रूडेंस का जो ब्रांच है ज्यूरिस्प्रूडेंस का, उसकी बात करें तो उसमें आपको मैं बताऊंगा चार स्कूल हैं। उसमें से एक हनबाली स्कूल ऑफ थॉट होता है, या हनबली बोलें, जैसा मुझे अच्छे से जानकारी नहीं है, हनबली स्कूल ऑफ थॉट है। इसमें उनकी शुरुआती एजुकेशन हुई थी, शिक्षा हुई थी। उनके बर्थ के टाइम पे अरबियन पेनिनसुला में ये बहुत ज़्यादा था, हनबली स्कूल ऑफ थॉट बहुत ज़्यादा था। ये इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस स्कूल का एक टाइप है, वहाँ पे ऐसे चार हैं, उसमें से एक है, मैं आपको चारों बताने वाला हूँ, चिंता मत करिए।
अच्छा, ये चारों जो हैं सुन्नी स्कूल थॉट है ना, सुन्नी में ही हनबली भी है। लेकिन धीरे धीरे वो क्या देखते हैं कि उस टाइम का जो सुन्नी था इलाका, हनबली स्कूल ऑफ थॉट था, उसमें बहुत देखते हैं कि लोग जो चेंज हो चुके हैं। उनका कहना था कि लोग जो है मरने के बाद जो सेंट लोगों की मृत्यु हो जाती है उनके टॉम्ब को विजिट करते हैं, वहाँ पे उनकी पूजा करते हैं, तो बोलते हैं कि इस्लाम के खिलाफ है, इसको प्योरीफाई करने की ज़रूरत है। बोलते हैं कि आपके रिलीजियस के खिलाफ है, आप अपने मन से इनोवेशन कर रहे हो और एक तरह एक तरह अगर आप आपके कब्र पे जाके पूजा कर रहे हो तो वो तो मूर्ति पूजा हो गई, आइडोलेट्री हो गई, क्योंकि इंसान तो वहाँ एग्जिस्ट नहीं कर रहा, इंसान की तो मृत्यु हो गई है, तो बोलते हैं इस्लाम के खिलाफ है। लेकिन इनके जो फादर थे, जो भाई थे, वो भी इनके खिलाफ थे। वो बोलते कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये गलत नहीं है। तो यहीं से अपनी ये एक अलग मूवमेंट लेकर आते हैं, वहाबिज्म। इन्होंने ही उस टाइम पे फर्स्ट सऊदी स्टेट भी बनाया था, एमिरेट ऑफ दिरिया। ये जो एमिरेट ऑफ दिरिया है आज सऊदी अरबिया के टेरिटोरी का पार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि बाद में जब सऊदी अरबिया का पार्ट बना ये एमिरेट ऑफ दरिया, जो कि वहाबिज्म था वहाँ पे, आज वहाँ पे उसके बाद सऊदी अरबिया जब आया वहाँ पे तो सलाफ़ी इन्फ्लुएंस हो गया, सलाफ़ी इस्लाम आ गया। तो क्या ये सलाफ़ी इस्लाम जो है वहाबी से बहुत डिफरेंट है? क्या वहाबिज़्म ख़त्म हो गया, सलाफ़िज़्म आ गया? नहीं, ये जो सलाफ़ी मूवमेंट है, सलाफिस्ट मूवमेंट ऑफ सलाफिया या सलाफिज़्म है, ये भी उसी तरह का मूवमेंट है सुन्नी इस्लाम का। ये इसकी ओरिजिन इजिप्ट में हुई थी नाइनटीन सेंचुरी में, और ये वहाबिज़्म का ही पार्ट है जो आपके अब्दुल वहाब ने सिखाया अरबियन पेनिनसुला में वहाबिज़्म, उसी से इन्फ्लुएंस होकर आपके इजिप्ट के एरिया में नाइनटीन सेंचुरी में बना सलाफिज़्म, सलाफी स्कूल। वही सलाफी स्कूल बाद में सऊदी अरबिया में आता है। तो आप एक तरह से कह सकते हैं कि ये जो आपके नाइनटीन सेंचुरी में वेस्टर्न इन्फ्लुएंस के रिस्पॉन्स में जो ये सलाफिज़्म की ओरिजिन हुई, उसकी रूट्स आपके पिछले सेंचुरी की अब्दुल अल वहाब के Wahabi मूवमेंट में ही थी। Wahabi मूवमेंट जो नजद रीजन में बना था, जहाँ पे वो उन, उन्होंने एमिरेट बनाया था अपना, अब्दुल वहाब ने। आपको कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए मैं आपको फिर से एक बार समराइज़ कर दे रहा हूँ। एटीन्थ सेंचुरी में आपके अब्दुल वहाब ने अरबिया के नजद रीजन में आपका वहाबिज़्म लेकर आए वो। उन्होंने बोला कि जो मॉडर्न तरीके आ गए हैं इस्लाम में वो सही नहीं है, एकदम जो है प्योरिटी मेंटेन करनी चाहिए। और मैं सुन्नी इस्लाम की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, शिया की बात बिल्कुल बात नहीं करेंगे। तो सुन्नी इस्लाम में प्योरिटी आनी चाहिए, क्योंकि सुन्नी वाले तो शिया को ऐसे भी जो है प्योर नहीं मानते। तो सुन्नी इस्लाम में वहाँ पे आपके अरब रीजन में एक नजद नाम की जगह है, वहाँ पे अब्दुल वहाब लेकर आए वहाबिज़्म, सुन्नी इस्लाम का टाइप। बाद में उनकी दोस्ती हो गई, एक पैक्ट हो गया, पैक्ट हुआ था जिनसे उनका नाम था मोहम्मद बिन सऊद। मोहम्मद बिन सऊद और अब्दुल वहाब दोनों ने नजद रीजन में एक एमिरेट बनाया सऊदी अरबिया का फर्स्ट। उसी वही एमिरेट जो है उसी के आसपास का जो एरिया है आज सऊदी अरबिया हो गया है।
इस वहाबिज़्म को नाइनटीन सेंचुरी में इजिप्ट में जब वो गया तो वहाँ पे सलाफिज़्म बोला गया। तो आज का सऊदी अरबिया में क्या है, हालांकि डिस्प्यूटेड है थोड़ा बहुत, लेकिन आप वहाबिज़्म और सलाफिज़्म दोनों को मिलता जुलता एक ही समझिए। वहाबिज़्म से ही आपके सलाफिज़्म के ओरिजिन है, तो आप कह सकते हैं आपके सऊदी अरेबिया में आज जो है वो या तो Wahabi मुस्लिम है या फिर सलाफ़ी मुस्लिम है, आप ऐसे कह सकते हैं। तो अब आपको जो है क्लियर हो गया होगा। ये मतलब जो वहाबिज़्म है या सलाफिज़्म है थोड़ा ऑर्थोडॉक्स है। आप जानते हैं सऊदी अरबिया में जो ह्यूमन राइट्स वगैरह हैं, बाहरी जो दूसरे रिलीजन के लोग हैं, धीरे धीरे जो है बढ़ाए जा रहे हैं हालांकि, लेकिन थोड़े काफ़ी कम हैं, क्यों? क्योंकि वो एकदम प्योर फॉर्म ऑफ इस्लाम जो है पहले का जो फॉलो करना है, तो कभी-कभी जो है नए तरीके जो होते हैं उससे थोड़ा बहुत जो है वहाँ पे सूट करने में प्रॉब्लम होती है। तो जैसे ओलंपिक में भेजना है तो अपने पिता या चाचा या भाई के साथ भेजना है और बुर्का लेके भेजना है, तो ऐसी चीज़ें हैं थोड़ी बहुत, लेकिन उसमें धीरे धीरे रिफॉर्म हो रहा है। अब तो वीमेन को ड्राइविंग राइट्स भी मिल गए हैं। अभी जो सऊदी अरबिया का जो सऊदी फैमिली है, मैंने आपको बताया था ना, मोहम्मद बिन सऊद से उनका पैक्ट हो गया था, तो वही जो फैमिली है सऊदी फैमिली चल रही है, इसीलिए सऊदी अरबिया नाम है, क्योंकि मोहम्मद बिन सऊद की फैमिली से रिलेटेड लोग हैं। ये आपके नजद रीजन से निकला था वहाबिज़्म, और सेंट्रल अरेबिया में, और 1744 में सऊदी फैमिली ने, मोहम्मद बिन सऊद की फैमिली ने इसको अपनाया था। वही फैमिली जो है वहाँ पे रूल कर रही है। तो आप कह सकते हैं कि वहाबिज़्म आज कहाँ है, सऊदी अरबिया में तो है ही, साथ ही साथ कतर में भी बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट है। आप समझ गए पूरा सऊदी नाम क्यों पड़ा है। अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा तो देख लीजिए। द हाउस ऑफ सऊद, जो सऊदी रॉयल फैमिली है, वो डिसेंडेंट्स हैं मोहम्मद बिन सऊद के। मोहम्मद बिन सऊद ने ही एमिरेट ऑफ दिरिया बनाए थे, किसके साथ? किसके साथ? अब्दुल वहाब के साथ, जो कि फर्स्ट सऊदी स्टेट था, है ना, अपने ब्रदर्स के साथ। उसी के डिसेंडेंट लोग आज रूल कर रहे हैं, उन्हीं के, मोहम्मद बिन सऊद के। और उसमें साथ में हेल्प की थी आपके मोहम्मद, जो आपके Wahabi वाले थे, अब्दुल वहाब, उन्होंने। ऐसे है ये पूरी कहानी, आपको समझ में आ गई होगी। बाद में धीरे धीरे जब इनकी किंगडम आ गई तो उन्होंने बहुत ज़्यादा वहाँ पे मॉस्क वगैरह बनाए। पहले जो आपका उनका मक्का मदीना ये सब सारी चीज़ें जो हैं सही की, हज वगैरह अच्छे से हो, तो ये सारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस फैमिली ने लिया है। अभी करंट हेड कौन है इसके? सलमान बिन अब्दुल अजीज़, ये हैं इसके करंट हेड इनके। मोहम्मद बिन सलमान बोलते हैं कई लोग। लेकिन जब मैंने आपको बोला कि India में जो Wahabi मूवमेंट आई थी तो उसमें तो एक तो इन्फ्लुएंस था आपके अब्दुल वहाब ऑफ अरेबिया का, जिन्होंने सऊदी अरबिया बनवाया है पूरा आपके मोहम्मद बिन सऊद के साथ मिलके। लेकिन एक और नाम था जो कि इंडियन थे, शाह वली उल्लाह। शाह वली उल्लाह का पूरा नाम शाह वली उल्लाह देहलवी था, दिल्ली से बिलोंग करने के कारण देहलवी था। ये आपके इस्लामिक स्कॉलर थे, है ना। ये देख रहे हैं आप मुहादित, ये मुहादित मतलब ज्यूरिस्प्रूडेंस का जो स्कूल है, ज्यूरिस्प्रूडेंस का इस्लाम में उसकी बात हो रही है जो फॉलो करते हैं। रिन्यूअर, हिस्टोरियोग्राफर, बिब्लियोग्राफर, और ये मुगल एम्पायर के टाइम पे थे। क्यों? जन्म कब हुआ था? 1702 में। मृत्यु कब हुई थी? 1763 में। तो मुगल एम्पायर के टाइम पे हुए।
ये भी इनका जो दिल्ली में जन्म हुआ था इसीलिए दहलवी नाम में लगा हुआ है किनके, शाह वलीउल्लाह के। इनका भी जन्म हुआ था एक प्रोमिनेंट इस्लामिक स्कॉलर की फैमिली में। सात साल की उम्र में इन्होंने पूरा कुरान याद कर लिया था। तुरंत बाद इन्होंने अरबिक मास्टर कर ली, पर्शियन मास्टर कर लिया और इनकी जो शादी है वो फोर्टीन साल में हो जाती है। सिक्सटीन साल की एज में इन्होंने जो है आपका हनाफी लॉ पूरा पढ़ लिया। हनाफी लॉ मैं आपको बताऊंगा, चिंता मत करिए, वो भी आपके जो सुन्नी स्कूल्स हैं उसमें से चार में से एक है। हनाफी लॉ पूरा पढ़ लिया, धर्म पूरा पढ़ लिया, ज्योमेट्री, अरिथमेटिक, लॉजिक, ये सारी चीज़ें सीख ली। He was on the committee appointed by Aurangzeb for compilation of the code of law, फतवाए आलमगिरी। औरंगजेब का जो कोड ऑफ लॉ था India में जो चलता था वो फतवाए आलमगिरी था, आलमगीर के नाम से जाने औरंगजेब, तो वो उन्होंने ही कोडिफाई किया था, कंपाइलेशन किया था। कौन? आपके शाह Walliullah ने औरंगजेब की जो लॉ कोडिंग थी फतवाए आलमगिरी, उसका कंपाइलेशन किया था। इनके जो बेटे हुए वो भी एक religious स्कॉलर हुए बहुत बड़े, शाह अब्दुल अजीज़। अब ये भी नाम जो है यहाँ पे वहाबिज्म में आ जाएगा। शाह अब्दुल अजीज़ आपके शाह Walliullah के ही बेटे थे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप बुक पे एक बार फिर से लौट जाएं, Wahabi और Walliullah Movement को फिर से सुनें। Teachings of Abdul Wahhab of Arabia पूरा जान के, नजद का रीजन, सऊदी अरबिया का है ना, तो मोहम्मद बिन सऊद के साथ पैक्ट होना, सऊदी अरबिया का किंगडम बनना, सऊद से आए इसलिए सऊदी अरबिया, सब कुछ समझ गए। तो ये जो Wahabi और Walliullah Movement है आपकी India में जो आई, उसमें एक तरफ तो टीचिंग हुई अब्दुल वहाब अरबिया के और दूसरी तरफ टीचिंग हुई आपके इंडियन स्कॉलर की, जिनके बारे में मैंने आपको भी पढ़ाया, शाह Walliullah की। इससे जो है रिवाइवलिस्ट एक टेंडेंसी थी इस मूवमेंट में, मतलब पुरानी चीज़ों को रिवाइव करना है, क्योंकि एक तरफ मुग़ल है, दरबार है, और India में जो है उधर से आपका वेस्टर्न इन्फ्लुएंस आ रहा है, क्योंकि अंग्रेज आए जा रहे हैं धीरे धीरे। तो उस इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए, या कहें कि इस्लाम का जो डिजनरेशन हो रहा था नॉर्मल लाइफ में इंडियन मुस्लिम में, उसको ठीक करने के लिए ट्रू स्पिरिट जो इस्लाम का है, एकदम एकदम Wahabi जो है, जिसमें कब्र पे भी नहीं जाना है, एकदम जो है पूजा पाठ नहीं करनी, ऐसी चीज़ें जिससे लगी कि आइडोलेट्री हो रही है, तो उसको जो रिवाइव करना है, यही वो Wahabi movement India में लेकर आए थे। He was the first Indian Muslim leader of the eighteenth century to organize Muslims around two fold ideals of this movement. इस मूवमेंट का जो कि Wahabi movement आपके अरबिया से आया था, उसके बेसिस पे इंडियन मुस्लिम को टू फोल्ड में आइडियल में ऑर्गेनाइज करना, ये इन्होंने India में फर्स्ट टाइम किया था। तो क्या टू फोल्ड आइडियल्स थे Wahabi movement के जो कि India में अप्लाई करने थे इस्लामिक लोगों को? पहला तो ये था कि desirability of harmony among the four schools of Muslim jurisprudence which had elements of Muslim of jurisprudence divided the Indian Muslims. क्या होता है ये?
जो सुन्नी इस्लाम होता है उसमें फोर स्कूल्स ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस होते हैं। सुन्नी इस्लाम में फोर स्कूल्स ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस होते हैं और India में भी फोर स्कूल्स थे। अब ये Wahabi मूवमेंट तो सुन्नी इस्लाम के लिए ही है, तो कोशिश करेगी कि सबको जोड़ना है, अलग अलग फॉलो मत करो। तो आप जो डिवाइडेड हो यूनिफाई हो जाओ पहले तो, है ना। फोर स्कूल्स ऑफ थॉट जो हैं आपके सुन्नी इस्लाम के, आपके मुस्लिम ज्यूरिस्प्रूडेंस के India में या पूरे वर्ल्ड में, उसको यूनिफाई करना, फ़र्क ना रहे। दूसरी बात, recognition of the role of interpretations were derived from the recognition of the role of individual conscience in religion where conflicting interpretations were derived from the Quran and Hadith. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बहुत बड़ी इजाज़त है। बोल रहे हैं कि जहां आपको कुरान और हदीस के इंटरप्रिटेशन में प्रॉब्लम हो, ना समझ में आए, तो आप जो चार कम से कम जो सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट हो, ज्यूरिस्प्रूडेंस हो, वो डिवाइडेड मत हो। जहां आपको कन्फ्लिक्ट लगे आप अपने मन से कॉन्शियस है कि आप उसको इंटरप्रेट कर सकते हो। ये एक बहुत बड़ी रिफॉर्म की बात थी। आप इंटरप्रेट कर लो अपने हिसाब से, उसके हिसाब से करो और आपस में मेलजोल बना के रखो। तो क्या होते हैं इस्लाम के सुन्नी के फोर स्कूल ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस, मैं आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन पे देखिए, ये इमेज देखिए, एक तरफ तो शिया मुस्लिम है, एक तरफ सुन्नी मुस्लिम है, एक तरफ ये ख्वारिज मुस्लिम होते हैं, उसके बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। शिया मुस्लिम की बात भी जो है ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है अभी। तो सुन्नी मुस्लिम में देखिए four schools of schools of law हैं। मदतीब मैंने आपको पढ़ाया था ना पहले, उसके हिसाब से हनाफी, हनबली, मलिकी, शफी। और इसी अराउंड आपके India में जो बरेलवी और देवबंद मूवमेंट भी रिवॉल्व करता है सुन्नी मूवमेंट के, सुन्नी इस्लाम के दौरान, ये बाद में देखेंगे। तो ये जो हनाफी, हनबली, मालिकी और शैफी हैं, ये क्या है, कैसे ओरिजिन हुई है? बहुत पहले, बहुत पहले, काफ़ी पहले सुन्नी इस्लाम चार मेन ब्रांच में सेपरेट किया गया ज्यूरिस्प्रूडेंस में, हनाफी, मलिकी, शैफी, हनबली। ये स्कूल की जो नेमिंग की गई है विद्वानों के नाम पे की गई है। पुराने ज़माने में इस्लाम में चार विद्वान हुए, पूरे वर्ल्ड में फेमस हुए। तो जो अबू हनीफा थे उनका जो स्कूल ऑफ थॉट बना ज्यूरिस्प्रूडेंस, मैं I am talking only about Sunni Islam, Hanafi निकला। जो मलिक बिन अनास थे उनका क्या हुआ, मलिकी हुआ। और जो अल शफ़ी थे उनका क्या निकला, शैफ़ी निकला। और जो अहमद इब्न हनबल थे उनका हनबली निकला। इस तरह से चार स्कूल ऑफ थॉट हैं आपके किसमें, सुन्नी इस्लाम में चार स्कूल ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस हैं। इसी को यूनाइट करने की बात जो है शाह वली उल्लाह ने बोली दिल्ली में। यहाँ रुक के बस बता देना चाहूँगा कि इस्लाम का जो शिया स्कूल है उसमें आपके जो बोहरा कम्युनिटी है, जो कि बड़े बिजनेसमैन होते हैं, गुजरात में रहते हैं। देखिए दाऊदी बोहरा, जाफन बोहरा, सुलेमानी बोहरा, अलावी बोहरा, ये सारे जो बोहरा कम्युनिटी हैं वो शिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। गुजरात वगैरह में आप देखेंगे इनका अच्छा खासा बिजनेस चलता है। पहले भी ये पोर्ट वगैरह के थ्रू बहुत ट्रेड करते आए हैं।
सूफ़ी जो है मेन स्कूल ऑफ थॉट में नहीं है, सूफ़ी अलग से डेवलप हुआ है, इसमें मिस्टिसिस मिस्टिसिज्म है और सऊदी अरबिया के हिसाब से सूफ़ी वगैरह जो है ये इसको बिल्कुल प्रोहिबिट किया गया है। सूफ़ी के जो बहुत संत पह, बहुत पहले हुए थे उस एरिया में वो सारे ख़त्म हो चुके हैं। सूफ़ी स्कूल जो है मेनली आपके India, पाकिस्तान और बांग्लादेश में ही बचा हुआ है, क्योंकि सऊदी अरबिया के पेनिनसुला पे इसको जो बोला गया कि ये बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ है। कुछ और ग्रुप्स हैं, मधिस्त ग्रुप हैं। देखिए अहमदिया, अहमदिया भी जो है एक काफ़ी पाकिस्तान में जो है परेशान होते हैं, तो अहमदिया वगैरह भी इस्लाम के हैं, लेकिन ये थोड़े अलग स्कूल ऑफ थॉट है। मेन तो यही आपके सुन्नी, शिया और खवारिज, खवारिज, और उसमें भी मेन आपका सुन्नी ही है, हनबली, हनाफी, मलिकी और शफ़ी। जो मज़हब बार बार बोल रहा हूँ, मज़हब का कुछ ज़्यादा मतलब नहीं, मज़हब का मतलब इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस ही होता है। सुन्नी मज़हब क्या है, देखिए फिर से बताया, हनाफी, मलिकी, शैफ़ी और हनबली। तो या तो मैं इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस बोलूँ या मज़हब बोलूँ, एक ही बात है। यहाँ पे रुक के मैं थोड़ा सा, जो लोग नहीं जानते हैं, बिल्कुल एक इंट्रोडक्शन दो लाइन का देना चाहूँगा। कुरान और हदीत या हदीस क्या है। कुरान तो मेन रिलीजियस टेक्स्ट है इस्लाम का, और इस्लाम कम्युनिटी मानती है, मुस्लिम कम्युनिटी मानती है कि गॉड जो है अपने रेवलेशन उन्होंने peace be peace be upon him prophet, उनको ये रेवलेशन दिए थे गॉड ने, और उसके हिसाब से जो लिखा उन्होंने, लिखवाया उन्होंने, तो कुरान बनी। ये मेन रिलीजियस टेक्स्ट है। लेकिन फिर हदीस क्या है? अच्छा, कुरान में 114 चैप्टर हैं, है ना। चैप्टर को हम लोग सूरा बोलते हैं। ये अरबिक लिटरेचर है, बाकी बाकी जगह से वो ट्रांसलेट किया गया है, अदरवाइज ये अरबिक लिटरेचर है। तो गॉड ने सीधे नहीं बनाया था, गॉड ने जो है फाइनल प्रोफेट जो आपके मोहम्मद प्रोफेट थे, उनको आपके एक जैब्रियल थे, जैब्रियल जो है, जैब्रियल जो थे ये थे एंजल थे, है ना, उनको गॉड ने बताया और उन्होंने प्रोफेट के सामने इसकी जो है रेवलेशन की, उसी के बेसिस पे ये लिखा गया। Muslim believe that Quran was orally revealed by God to the final prophet Muhammad through through Gabriel. तो गॉड के थ्रू मैसेज आया, जैब्रियल के थ्रू, एंजल के थ्रू, और प्रोफेट को ये मैसेज मिली। और ये ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री ईयर्स में लिखी गई है, इंक्रीमेंटली धीरे धीरे, है ना। और शुरुआत जो हुई थी सिक्स हंड्रेड नाइन ए डी में हुई थी, और जो इसका फाइनल कंपाइलेशन हुआ सिक्स थर्टी टू ए डी में हुआ, उनके जो मृत्यु के जो दिन था उस दिन की बात हो रही है। अब हदीत क्या है? हदीत एक तरह से इंटरप्रिटेशन है। लोग मानते हैं कि जो इस्लामिक प्रोफेट मोहम्मद हैं या जो गॉड के हिसाब से हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उस पर एक लिटरेरी डिस्कोर्स है, एक टॉक है हदीत। हदीत कई सारे हैं, है ना। मुस्लिम बिलीव करते हैं कि ये जो रिकॉर्ड ऑफ वर्ड्स हैं, एक्शंस हैं, क्या करना चाहिए, और जहाँ पे भी अगर हदीत में कुछ लिखा हुआ है तो उसका मतलब है कोई साइलेंट अप्रूवल है इस्लामिक प्रोफेट मोहम्मद का, तो उसको फॉलो करना है। इसको बैकबोन बोला जाता है इस्लामिक सिविलाइजेशन का, क्योंकि लॉज वगैरह की जो सारी बात आती है वो हदीत से आती है, इंटरप्रिटेशन है इसमें, आपको डेली जो है क्या करना है क्या नहीं करना है, ऐसी बातें।
कैसे सैल्यूटेशन देनी है, कैसे खड़ा होना है, है ना। स्लेव अगर किसी को बना लो तो उसके साथ कैसे बिहेवियर करनी है, अच्छी बिहेवियर करनी है, प्यार से उससे बात करनी है, स्लेव को तड़पाना नहीं है, ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें लिखी हुई हैं। और जो आपका जो great bulk of the rule, जो शरिया लॉ, इस्लामिक लॉ बनते हैं, वो आपके मोस्टली हदीस से डेराइव किए गए हैं, ना कि कुरान से, क्योंकि आचरण की सारी चीज़ें जो हैं मोस्टली वो हदीस में दी हुई हैं। तो शरिया की जो लॉ के जो ओरिजिन, इस्लामिक लॉ को हम लोग शरिया बोलते हैं ना, तो उसकी जो ओरिजिन है हदीस से है। हदीस जो है उनकी डेथ के काफ़ी बाद लिखा गया था। तो कई स्कूल ऑफ थॉट है जो इस्लाम के इसमें बिलीव नहीं करते, वो बोलते हैं प्योर कुरान में ही बिलीव करेंगे, इसमें नहीं बिलीव करेंगे, तो ये भी एक कन्फ्लिक्ट होता रहता है। यहाँ मैं रुक के जिनको जानकारी ना हो उनको शिया सुन्नी के बारे में भी बताना चाहूँगा इसी दौरान। ये सबसे पहले तो ये समझिए कि दो जो मेजर डिनोमिनेशन है इस्लाम के, ये शिया और सुन्नी ही हैं। मैंने आपको जब यहाँ दिखाया था ये फिगर तो आपको बताया था ना, सुन्नी के स्कूल ऑफ थॉट तो मैंने आपको चारों पढ़ा दिए। शिया का ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं, बस इतना समझिए कि ख्वारिज जो है उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन शिया और सुन्नी बहुत इंपॉर्टेंट है। सुन्नी तो बता दिया, शिया सुन्नी का बताता हूँ डिफरेंस क्या होता है, कैसे ये डिफरेंशिएशन हुआ है। उसके पहले मैं आपको कैलिफेट और कैलिफ समझाना चाहूँगा, जिसको हम लोग खलीफा भी बोलते हैं, जिसके लिए हमारे कंट्री में मूवमेंट भी हुआ था, खिलाफत आंदोलन। ये क्या होता है? कैलिफेट का जो हेड है उसको कैलिफ बोलेंगे। तो आप कैलिफेट समझिए ये क्या होता है। ये एक इस्लामिक स्टेट है। जस्ट लाइक I S I S बोल रही थी कि मैं हम लोग एक जो है कैलिफेट बनाएंगे, तो कैलिफेट के नाम पे वो इस्लामिक स्टेट बनाना चाहते थे, है ना, इसीलिए तो नाम भी था इस्लामिक स्टेट, है ना। तो इस्लामिक स्टेट है कैलिफेट, और जो लीडरशिप लेते हैं जो वो होते हैं कैलिफ। तो कैलिफ क्या सीधे प्रॉफिट है? नहीं, प्रॉफिट का डिप्टी हो गए वो, समझे आप। प्रॉफिट की तो मृत्यु हो गई, चले गए वो, पीस बी अपॉन हिम, लेकिन उनके बाद जो उनके डिप्टी रह गए वो जो हैं कैलिफ बनेंगे। पूरा जो इस्लाम का कम्युनिटी है, पूरे दुनिया में मुस्लिम कम्युनिटी है, उनका वो एंटायर का लीडर माना जाता है। जो इस्लाम की मुस्लिम कम्युनिटी जो पूरी दुनिया में है उसको हम लोग उम्मा बोलते हैं, और उम्मा का जो होता है पूरा जो इस्लामिक स्टेट हुआ उसको कैलिफेट बोलते हैं, और जो कैलिफेट के हेड हुए वो आपके कैलिफ हुए। लेकिन ये एक छोटे से पार्ट में भी हो सकता है। तो इस्लामिक स्टेट जैसे बनाना चाह रहा था तो वो I S I S पूरी दुनिया में नहीं बनाना चाह रहा था, एक पार्टिकुलर जो है प्लेस में बनाना चाह, चाह रहा था। इनफैक्ट वो बोलता भी है कि जम्मू कश्मीर में भी हमने एक प्रोविंस क्रिएट किया है, तो पूरे India को भी नहीं क्लेम कर रहा था, जम्मू कश्मीर में एक प्रोविंस जो है उन्होंने बोला कि हमने क्रिएट किया है। तो कैलिफ होता कौन है? A person considered a politico, क्योंकि पॉलिटिशियन भी हो गया क्योंकि वो हेड कर रहा है, रिलीजियस क्योंकि वो प्रॉफिट का डिप्टी है, successor successor to the Islamic prophet Muhammad. अब यहीं पर आप खुद सोचिए, प्रॉफिट की वहाँ पे जो है डेथ होती है जब, तो उसके बाद आप ये बताइए कि ये बाइफर्केशन होगा कि नहीं हुआ, लड़ाई होगी कि कौन हेड करेगा। वही जो लड़ाई हुई उसी से शिया और सुन्नी मुस्लिम का जो यहाँ पे डिवीजन हुआ।
632 एडी में मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रोफेट मोहम्मद की जो है मृत्यु हो जाती है, है ना, वो संसार छोड़ के चले जाते हैं। उसके बाद डिस्प्यूट होता है कि सक्सेशन कैसे होगा। इस्लामिक प्रोफेट मोहम्मद जो वहाँ पे उन्होंने जो बनाया था पूरा एरिया, वो भी पॉलिटिकल रिलीजियस फिगर ही थे। तो जो एरिया बनाया था तो वहाँ पे कैलिफ कौन बनेगा, डिप्टी कौन बनेगा उनका। और उस टाइम पे इस्लाम जो है पूरी दुनिया में फैल रहा था। इनफैक्ट आपके जो सल्तनत के लोग हैं कई वहाँ से फरमान लेकर आते थे कि हमें वहाँ से फरमान मिला है कि हम India में रूल करें कैलिफेट के अंदर। खिलाफत आंदोलन भी वो खलीफा के लिए हुआ था, ओटोमन एम्पायर याद करिए। तो दो बैटल होते हैं, बैटल ऑफ जमाल और बैटल ऑफ सिफिन। ये बैटल कुछ खास नहीं थे। मेन बैटल तो होती है वहाँ पे आपका इस्लाम बट जाता है, इसको हम लोग इस्लामिक स्किज़म बोलते हैं, मतलब बंटवारा होना। जो क्रिश्चियनिटी में स्किज़म हुई थी, जो आपके प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक की हुई थी, वो बाद में हुई थी, उसको क्रिश्चियन स्किज़म बोलते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं इस्लामिक स्किज़म, जो कि हुई थी बैटल ऑफ करबला के बाद। ये बैटल ऑफ करबला में ऐसा क्या हुआ था कि इस्लाम जो है सुन्नी और शिया में डिवाइड हो गया, मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले ये हुई कहाँ थी, कब हुई थी? बैटल ऑफ करबला जो है 10 अक्टूबर 680, 680 को हुई थी, मतलब कहिए प्रोफेट के लगभग 50 साल बाद हुई थी, है ना। 10 मुहर्रम इन द ईयर, अब कुछ समझ में आ रहा आपको? मुहर्रम, है ना। इसमें आर्मी दो तरह से जो थी, एक तो थी between the army of the second Umayyad caliph Yazid one, और एक स्मॉल आर्मी थी उसको लीड कर रहे थे हुसैन इब्न अली, वो ग्रैंड सन थे इस्लामिक प्रोफेट मोहम्मद के, याद रखिए। तो एक तरफ जो लोग थे वो इस्लामिक जो प्रोफेट मोहम्मद हैं, प्रोफेट मोहम्मद के पोते थे, ग्रैंड सन थे। मैटरनल साइड पैटर्नल साइड से मुझे नहीं पता, लेकिन ग्रैंड सन थे कौन? इब्न अली। इब्न अली की जो आर्मी लड़ रही थी वो कैलिफ लेना चाह रहे थे, और दूसरी तरफ से जो लड़ रहे थे वो थे उमैयद कैलिफ याजिद वन। इन दोनों बीच के में लड़ाई जो होती है उसमें मृत्यु हो जाती है किन की आपको पता है? मृत्यु होती है हुसैन इब्न अली की। हुसैन इब्न अली की मृत्यु हो जाती है और यहीं से जो है इस्लाम दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, शिया और सुन्नी में। ये प्लेस जो बैटल ऑफ करबला हुई थी आपको पता ही होगा, इराक में हुआ था, आज भी वो जगह है। इस्लामिक स्टेट ने अच्छा खासा कब्जा भी कर लिया था करबला में। आज भी बैटल ऑफ करबला फिर से हुई इस्लामिक स्टेट और रशिया या कहीं यूएस के बीच में। अब आप ये इमेज देखेंगे तो आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। ये जो ग्रीन वाला देख रहे हैं आप वो हनाफी स्कूल है, इस सुन्नी का है। ये पूरा एरिया अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ठीक है, ऊपर का ये पूरा एरिया, ये आपके मतलब सेंट्रल एशिया कह सकते हैं ये एरिया, और India में भी हैदराबाद का एरिया, बांग्लादेश का एरिया, और बाकी आपके उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सारे जो एरिया हैं और जो गुजरात में है, ये सारा क्या हो गया, ये हनाफी स्कूल। तो सुन्नी की साइड से हनाफी है ना, हनबली जो है डार्क कलर्ड में है, हनबली इस वाले एरिया में थोड़ा, शफ़ी स्कूल देखिए ब्लू वाले एरिया में ये रह गया पूरा आपका शफ़ी स्कूल, है ना। और ये देखिए मालिकी स्कूल, ये पूरा जो है आपके अफ्रीका में मालिकी स्कूल हो गया। ये सारे क्या हो गए, ये सारे सुन्नी हो गए। तो शिया वाला कौन सा है? आज का ईरान शिया कंट्री है ना, ये देखिए ये ईरान जो है वहाँ पे देखिए जाफरी देख रहे हैं आप, थोड़ा बहुत इधर जो है आपके सेंट्रल एशिया में आपके इस्माइली जो हैं वो भी आपको पता ही है ना, इस्माइली पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के एरिया में यहाँ थोड़ा ऊपर है इस्माइली मुस्लिम। ये फिर जायदी वगैरह भी हैं थोड़े बहुत, तो खैर जायदी वगैरह को ज़्यादा नहीं समझना है यहाँ पे, लेकिन यही आपको बताना चाह रहा था कि ये पूरा अफ्रीका का जो एशिया एरिया है वहाँ पे आपके ऊपर वाले में क्या है, वहाँ पे आपके ऊपर वाले में है मालिकी स्कूल ऑफ थॉट आपके सुन्नी का। तो सऊदी अरेबिया वाला हो गया सुन्नी का, ये वाला पूरा एरिया भी देखिए आपके सुन्नी का हो गया, ये सारे सुन्नी के हो गए। और जो ब्लू वाला एरिया है वो भी सुन्नी का, शफ़ी का हो गया, ये सारे एरिया। लेकिन ये जो ईरान है यहाँ पे क्या हुआ आपका, ईरान में जाफरी स्कूल ऑफ थॉट आपके शिया कम्युनिटी का है। तो ये जो बैटल ऑफ करबला हुई यहाँ पे इराक में, तो यहाँ पे जो बैटल के बाद जीता उस हारा, उसी के बेसिस पे इतना झगड़ा हो गया कि इस्लाम शिया और सुन्नी में डिवाइड हो गया बैटल ऑफ करबला के बाद। ये जो मैंने आपको बताया था हुसैन इब्न अली जिनकी मृत्यु हो गई करबला में, वो प्रोफेट मोहम्मद की डॉटर की डॉटर के बेटे थे। तो मतलब जो है प्रोफेट मोहम्मद जो है उनके मैटरनल ग्रैंडफादर हुए। जो लोग इनको रूलर मानते थे कैलिफेट का, वो लोग जो है शिया मुस्लिम बन गए। कहें कि जो ब्लड के रिलेशन के थ्रू जो आए थे उनको मानने वाले जो है शिया मुस्लिम हुए। लेकिन जो लोग अबू बकर को मानते थे, अबू बकर ब्लड रिलेशन से नहीं थे, जो लोग अबू बकर को मानते थे इमीडिएट सक्सेसर, वो लोग जो है सुन्नी मुस्लिम बन गए। और यही बैटल ऑफ करबला में हुसैन इब्न अली की जो है मृत्यु हो जाती है। और मुहर्रम, समझ गए मुहर्रम होता क्या है? मुहर्रम की तो वहाँ पे डेट लिखी हुई है दस मुहर्रम, लेकिन मुहर्रम होता क्या है? First month of Islamic calendar जो है मुहर्रम कहलाता है। इसी दिन को इसी दिन को sometimes as part of mourning of Muharram Shia Muslim practice fasting, Sunni Muslim practice fasting on Ashura. Ashura दूसरा महीना है, चिंता मत करिए, इसके बारे में जानने की जरूरत नहीं है। तो ये मॉर्निंग ऑफ जो है शिया मुस्लिम मॉर्निंग क्यों करते हैं, क्यों उस दिन जो है उनको बहुत रोना आता है, क्यों दिक्कत होती है? ये जो इवेंट है जो मुहर्रम मनाया जाता है वो इसी बैटल ऑफ करबला को याद करने के लिए मनाया जाता है, जहाँ पे आपके इमाम हुसैन इब्न अली जो ग्रैंड सन थे प्रॉफिट मोहम्मद की, वो मार्टायर हो गए थे आपके उमैयद कैलिफ से लड़ते हुए। जो उमैयद कैलिफ थी वो थी आपके सुन्नी स्कूल वाली कैलिफ, और ये शिया वाले थे हुसैन इब्न अली, उनकी मृत्यु हो जाती है बैटल ऑफ करबला में। उसी दिन को याद करने के लिए मुहर्रम मनाया जाता है। और उसी इसीलिए लोग जो है अपने आप को कोड़े मारते हैं और ब्लड निकालते हैं, वो जो है मॉर्निंग करते हैं कि जो उनकी मृत्यु हो गई ये शिया इस्लाम को बचाने के लिए, और कहते हैं कि वही जो थे ओरिजिनल सक्सेसर थे। तो यही विवाद है। अब आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। अबू बकर के बारे में मैंने बताया कि जो सुन्नी इस्लाम है वो मानते हैं कि अबू बकर अबू बकर जो हैं वो कैलिफेट उनके पास होना चाहिए था। तो अबू बकर कौन थे?
जो प्रोफेट मोहम्मद थे तो उनकी जो पत्नी थी आयशा, आयशा के पिता थे अबू बकर, तो डायरेक्टली ब्लड से रिलेटेड नहीं हुए। उस साइड जो हुए आपके इब्न की जो बात की वो तो आपके ग्रैंड सन थे, तो वो डायरेक्टली ब्लड से रिलेटेड हुए। लेकिन यहाँ पे जो आयशा जो पत्नी थी प्रोफेट मोहम्मद की, उनके पिता या कहें कि प्रोफेट मोहम्मद के वन ऑफ द ससुर थे, ये वन ऑफ द जो थे क्या थे, फादर इन लॉ, है ना, one of the father in law of the Islamic prophet Muhammad. और यहाँ पे जो है अपने फर्स्ट कैलिफ बनाते हैं राशिदून कैलिफ, उसी में आगे जाके जो है बाकी कैलिफ वगैरह बनते हैं, वही लोग जो हैं सुन्नी इस्लाम संभालते हैं। इन्होंने अपने कॉन्क्वेस्ट जो किया तो पर्शिया में किया, लेवांत में किया, अलग अलग जगहों पे किया। लेवांत जो है आप जानते हैं लेवांत एरिया क्या है, मैंने शायद आपको ऐसे पढ़ाया है लेकिन लेवांत एरिया दिखा दे रहा हूँ, अभी देख लीजिए आप जो विकीपीडिया पे आराम से। लेवांत एरिया, आपने I S I L सुना होगा ना, इस्लामिक स्टेट ऑफ लेवांत, ये एरिया आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट ये मेडिटेरेनियन सी के आसपास का ये एरिया माना जाता है। एकदम फिक्स नहीं है, अप्रॉक्सीमेट हिस्टोरिकल, क्योंकि ये हिस्टोरिकल ज्योग्राफिकल रीजन है तो मिक्सअप करके बनाया हुआ है। ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रीजन, जो यहाँ का मेडिटेरेनियन देख रहे हो आप, सीरिया वगैरह जो देख रहे हो, ये सारा जो है एरिया ये लेवांत के नाम से जाना जाता है। वेस्टर्न एशिया हुआ ये हिस्टोरिकल रीजन ऑफ सीरिया जो था उसी के ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट है। इसमें Syria, Lebanon, Israel, Jordan, Palestine और थोड़ा जो टर्की का भी मोस्ट पार्ट इसमें इंक्लूडेड होता है, ये सारे समझ गए। South east of the middle Euphrates, जो इराक की जो रिवर है यूफ्रेटस, उससे भी रिलेटेड होता है। ये पूरा एरिया आप समझ ही रहे होंगे ऐसे करके ये लेवांत का एरिया माना जाता है। मोस्टली ये सीरिया ही है इसमें, बाकी सीरिया के बगल में इसराइल है, लेबनान है, छोटे कंट्री, तो वो भी काउंट होते हैं। तो इस पूरी जानकारी के बाद एक आपको नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। मैंने काफ़ी पहले बहुत कुछ पढ़ा था तो मुझे आपको पढ़ाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। तो यही कुरान और हदीस को बोल रहे हैं कि फॉलो करना चाहिए। कौन बोल रहे हैं? Shah Wali Ullah. The teachings of Wali Ullah were further popularise by Shah Abdul Aziz and Syed Ahmad Barelvi. जो शाह वली उल्लाह जो मुगल टाइम के थे, जो औरंगजेब के पास थे, औरंगजेब के लिए जो कोडिफाई किया था जिन्होंने लॉ को, तो उनके जो बेटे हुए शाह अब्दुल अजीज़ और साथ ही साथ सैयद अहमद बरेलवी, उन लोगों ने भी इसको जो है बाद में पॉपुलराइज किया और इसको एक पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव भी दिया। तो शाह अब्दुल अजीज़ तो इनके बेटे ही थे, लेकिन सैयद अहमद बरेलवी कौन थे? स्क्रीन पे आ जाइए, ये हैं सैयद अहमद बरेलवी। सैयद अहमद बरेलवी भी बोलते हैं, सैयद अहमद शहीद भी बोलते हैं। जन्म हुआ था 1786 में और मृत्यु काफ़ी बाद 1831 में हुई थी। काफ़ी बाद मतलब अभी के ज़माने के हिसाब से बस लगभग 200 साल पहले। ये एक इंडियन मुस्लिम थे, रिवाइवलिस्ट थे, राय बरेली से बिलोंग करते थे, इसीलिए जो है इनका नाम सैयद अहमद बरेलवी है। जैसे पिछले में जो था शाह वली उल्लाह दहेलवी था, है ना। उस समय पे ये आगरा या औध प्रोविंस में था, अभी तो उत्तर प्रदेश में हुआ।
ये जो थे India में इन्होंने ट्रैवल किया और प्रीच किया इस्लामिक रिन्यूअल, बोला जिहाद करने की ज़रूरत है, हमें जो है अपने आप को समझने की ज़रूरत है, और जो हमें पहले जो जैसे थे हम पुराने टाइम में, कुरान के टाइम पे, हदीस के टाइम पे, वैसी चीज़ें करनी हैं। इन्होंने कोई पर्सनल फ्रेंड और पार्टीशन को सबको मिला के ऑर्गेनाइज भी किया था, रिक्रूट भी किया था, लोगों को डिस्पैच भी किया था, फाइनेंशियल एड भी दिया था। 1826 में ही provided an Islamic challenge to expanding Sikh empire. Sikh empire जो आपके राजा रंजीत सिंह वाली थी उसके अगेंस्ट इन्होंने फाइट करने की भी कोशिश की। जब वो जायदा में पहुँचे, जायदा आज पाकिस्तान की जगह वहाँ पहुँचे, तो वहाँ पे कई लोगों को जमा किया है ना, और बोला कि इस्लामिक स्टेट बनाएंगे वहाँ पे पश्तून ट्राइब की। पश्तून ट्राइब वही जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे हैं। इनकी कही जाती है कि जो मृत्यु हुई थी सिख आर्मी ने की थी बालाकोट डिस्ट्रिक्ट में, आप जानते हैं बालाकोट वहाँ पे। तो ये थे सैयद अहमद बरेलवी। अब इसी चीज़ को जो है आप बुक पे आ जाइए, आगे पढ़िए। तो टीचिंग्स ऑफ वली उल्लाह, शाह वली उल्लाह, उनके जो बेटे हुए शाह अब्दुल अजीज़, उन्होंने भी इस चीज़ को आगे फैलाया। और फिर जो नाइनटीन सेंचुरी में सैयद अहमद बरेलवी हुए जो राय बरेली के, उन्होंने इसको पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव दिया, बोला कि सिख एम्पायर के खिलाफ लड़ना है तो Wahabi मुस्लिम से लड़ना है। अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस जो कि इस्लाम में आ गए थे सोसाइटी में, उनको बोला कि एलिमिनेट करना है, बिल्कुल प्योरीफाई करना है। सैयद अहमद बरेलवी जो है उन्होंने कहा कि एकदम प्योर इस्लाम में रिटर्न करने की ज़रूरत है, और जैसा आपके अरेबिया में जो प्रॉफिट मोहम्मद के टाइम पे था बिल्कुल वैसा करना है। और उन्होंने ये तक कहा जो कि हमें जिहाद करना है, और ये जो India है ये दार उल हर्ब बन गई है। मैंने आपको पहले भी बताया था, दार उल हर्ब का मतलब है लैंड ऑफ द काफिर्स, अन इस्लामिक लोगों की जगह बन गई है, और इसको रिकन्वर्ट करने की ज़रूरत है या कन्वर्ट करने की ज़रूरत है दार उल इस्लाम में, मतलब लैंड ऑफ इस्लाम में। दार उल हर्ब मतलब लैंड ऑफ द काफिर्स, दार उल इस्लाम मतलब लैंड ऑफ इस्लाम। इनिशियली जो ये मूवमेंट था ये सिख, जो आपको मैंने अभी बताया, सिख एम्पायर जो था पंजाब का, उसके खिलाफ था, लेकिन बाद में तो वहाँ से सिख एम्पायर चला जाता है, ब्रिटिश एम्पायर आ जाता है, तो धीरे धीरे वो ब्रिटिश के खिलाफ हो जाता है। 1857 के रिवोल्ट में इनका एक अच्छा रोल था। वहाबिज्म जो थे, Wahabi लोग जो थे, उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ एंटी ब्रिटिश फीलिंग फैलाने में बहुत बहुत जो है मदद की थी। Wahabi मूवमेंट जो है लास्ट में ब्रिटिश लोग जो इनके सीधे मिलिट्री माइट देते हैं आपके सिख एम्पायर के, सिख एम्पायर के एरिया में। एटीन सेवेंटीज़ में जो है ये India में फिजल हो जाता है। ये जो है 32 मिनट का हो गया है। मैं चाहता हूँ कि तीतू मीर का मूवमेंट, फराइजी मूवमेंट और अहमदिया मूवमेंट और सर सैयद अहमद खान का मूवमेंट जो है मैं आपको अलग से नेक्स्ट वाले podcast में कराऊँ। podcast सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।